Hello viewers, Unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास जो स्मार्टफोन है वो है Vivo T1 5G। जी हाँ, एक बेहतरीन Specifications के साथ में Vivo की तरफ से इस स्मार्टफोन को इंडियन मार्केट में लॉन्च किया गया है। वीडियो में हम इसी Vivo T1 5G smartphone को करेंगे Unboxing, जानेंगे इसी स्मार्टफोन के बारे में डिटेल्स में, फोन की Specifications, Price और इसी स्मार्टफोन को Unboxing करके ऑनेस्ट review रखेंगे। तो गाइस, वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। और चैनल पे नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कर देना। और यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, ये है Vivo T1 5G smartphone की बॉक्स, कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है। T1 5G mention किया गया है, साथ ही साथ Vivo का ब्रांडिंग बॉक्स के ऊपर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। चारों तरफ यहाँ पे Vivo का ब्रांडिंग और साथ ही साथ यहाँ पे मेंशन किया गया है Snapdragon 695 5G processor, 120 hertz refresh rate वाला डिस्प्ले, 8.25 mm स्लिम डिजाइन के साथ ये डिवाइस है। डिवाइस में एट जीबी रैम है, one twenty eight GB internal storage और इसके अलावा फोर जीबी एक्स्ट्रा रैम भी दिया गया है जो सॉफ्टवेयर बेस्ड है, यानी कुल देखा जाए twelve GB RAM and one twenty eight GB ROM है। चलिए सबसे पहले बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं। हो चुका है T1 5G box unbox और इसी बॉक्स के अंदर एक सेक्शन देखने को मिलता है Vivo का ब्रांडिंग के साथ में और इसी सेक्शन के अंदर यहाँ पे हमें क्या कुछ मिलता है देख सकते हो, ट्रांसपेरेंट केस कवर, डॉक्यूमेंटेशन, ये सभी कंटेंट्स मिलता है इस सेक्शन में। और बाकी ये रहा T1 5G, काफी बढ़िया डिवाइस है, दिखाऊंगा डिवाइस को। और स्टार लाइट ब्लैक कलर में ये डिवाइस, इसके अलावा रेनबो फैंटेसी कलर में भी ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। इसके अलावा यहाँ पे देखा जाए एक अडॉप्टर दिया गया है जो nine volt and two ampere यानी एटीन वोल्ट चार्जर दिया गया है। और ये रहा एक बढ़िया सा टाइप सी केबल और ये केबल के अलावा यहाँ पे सिम इजेक्टर भी देखने को मिल रहा है। तो ये सभी बॉक्स कंटेंट है। चलिए डिवाइस को इस प्रोडक्शन से निकालते हैं और यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से लुक्स एंड डिजाइन के साथ T1 5G smartphone Vivo का यहाँ पे देखने को मिल रहा है। काफी बढ़िया लुक से स्टारलाइट ब्लैक कलर में ये डिवाइस बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। जी हाँ दोस्तों, Vivo का ब्रांडिंग बैक बॉडी में लगा हुआ है, साथ ही साथ यहाँ पे triple rear camera setup, LED flash और 5G mention किया गया है। कैमरा मॉड्यूल बहुत ही ज्यादा बढ़िया है और खास करके ये जो स्टारलाइट ब्लैक कलर है इसमें डिवाइस बहुत ही ज्यादा अमेजिंग, बहुत ही कूल एंड बहुत ही ज्यादा स्टाइलिश डिवाइस बैक बॉडी की तरफ देखा जाए तो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और बैक बॉडी में यहाँ पे मैट जैसा फिनिश दिया गया है, काफी ज्यादा अट्रैक्टिव ये लग रहा है। और अगर डिवाइस को आप अपने हाथ में लोगे तो डेफिनेटली बहुत ही ज्यादा एक प्रीमियम फील देता है डिवाइस। और डिवाइस की मैं कहूंगा बिल्ड क्वालिटी डिजाइन बहुत ही अच्छा है, बॉक्सी डिजाइन है, फ्लैट बैक बॉडी में देखने को मिल रहा है। तो डिजाइन के मामले में जो T1 5G smartphone है बहुत ही ज्यादा आगे है। जी हाँ दोस्तों, इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से one of the best बजट स्मार्टफोन है जिसमें आपको बेहतरीन लुक्स वाला स्मार्टफोन मिल रहा है। डिवाइस की साइड में volume up and down button है, पावर बटन है और पावर बटन के साथ में यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। Side mounted fingerprint scanner device में है। नीचे की तरफ speaker grill, type C port, microphone, 3.5 mm jack available है। यहाँ पे देख सकते हो नीचे की तरफ देखने को हमें मिल रहा है। और डिवाइस की इस तरफ देखा जाए नीट एंड क्लीन है, ऊपर की तरफ नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन है, सिम ट्रे है, ट्रिपल स्लॉट वाला सिम ट्रे है। और इस स्मार्टफोन की जो वेट है 187 ग्राम फोन की वेट है, काफी ज्यादा लाइट वेट डिवाइस होगा। 8.25 mm थिकनेस के साथ ये डिवाइस है। तो मुझे तो खास करके लुक्स, डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी के मामले में ये डिवाइस बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा। आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। और इसी स्मार्टफोन की अगर हम बात करें डिस्प्ले के ऊपर, तो इस स्मार्टफोन में आईपीएस एलसीडी का उपयोग किया गया है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, बेहतरीन स्मूथनेस डिवाइस के डिस्प्ले में हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ 6.58 इंचेस का यहाँ पे फुल एच डी प्लस स्क्रीन दिया गया है। 1080 टू 2408 का पिक्सल्स है, 401 पीपीआई रखा गया है, 83.9% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है और ट्वेंटी टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो रखा गया है। तो ओवरऑल ये जो Vivo T1 5G smartphone है बहुत ही अमेजिंग है, डिस्प्ले के मामले में काफी शानदार एक्सपीरियंस रहेगा। तो डिवाइस की प्राइस रेंज के हिसाब से डिस्प्ले को देखा जाए कहीं ना कहीं एक बढ़िया क्वालिटी का यहाँ पे डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। और चलिए फिलहाल बात करते हैं इसी स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में। ये जो स्मार्टफोन है इसमें हमें एट जीबी रैम मिलता है, यहाँ पे देख सकते हो four GB extra software based RAM भी दिया गया है, कुल बारह जीबी रैम है डिवाइस में, one twenty eight GB internal storage. इसके अलावा two point two gigahertz clock speed के साथ में क्वालकॉम की तरफ से एक प्रोसेसर दिया गया है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 एक फाइव जी चिपसेट है, यानी एक फाइव जी ये स्मार्टफोन है, सिक्स एन एम फैब्रिकेशन में ये ऑक्टाकोर प्रोसेसर है। इसके अलावा जीपीयू एड्रीनो 619 जीपीयू दिया गया है। तो ओवरऑल कह सकते हैं डिवाइस में एक अच्छा खासा प्रोसेसर दिया गया है। इसके अलावा बेहतरीन परफॉर्मेंस मिलेगा गेमिंग एंड स्पीड के मामले में ये जो Vivo T1 5G और साथ ही साथ ये एक 5G प्रोसेसर के साथ में भी आता है। और डिवाइस एंड्रॉयड 11 से चल रहा है फिलहाल, 12 का अपडेट बहुत ही जल्द मिल जाएगा। और फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम जो Vivo का है इसमें लेटेस्ट चल रहा है फनटच ओएस 12.0। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन की अगर हम बात करें बैटरी परफॉर्मेंस के ऊपर, तो ये जो Vivo T1 5G smartphone है इसमें हमें 5000 मिली एम्पियर का बैटरी मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे 18 वाट फास्टिंग सपोर्ट दिया गया है। मेरे ख्याल से इसमें फास्टिंग सपोर्ट थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए था, 33 वाट 50 वाट के आसपास यहाँ पे फास्टिंग सपोर्ट होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे 18 वाट दिया गया है, जो मुझे प्राइस रेंज के हिसाब से थोड़ा सा यहाँ पे कमी महसूस हुआ। Vivo T1 5G smartphone में हमें तीन वेरिएंट देखने को मिलता है, four G B, one twenty eight G B, इसके अलावा six G B, one twenty eight G B और ये जो मेरे पास वेरिएंट है eight G B, one twenty eight G B. तो ये तीन अलग-अलग वेरिएंट अलग-अलग प्राइस रेंज के हिसाब से मार्केट में अवेलेबल है। और इसी स्मार्टफोन की सिक्योरिटी के मामले में बात करूँ तो इस स्मार्टफोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है, इसके अलावा फेस अनलॉक का भी ऑप्शन अवेलेबल है।
जो फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है और इस स्मार्टफोन को आप फेस अनलॉक से भी अनलॉक कर पाओगे। और चलिए यहाँ पे जो fingerprint scanner and face unlock है इसे सेट करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से ये परफॉर्म करता है। और बहुत लोग यहाँ पे पूछेंगे कि डिवाइस में यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर इन डिस्प्ले क्यों नहीं दिया गया है, तो मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि डिवाइस में आईपीएस एलसीडी का उपयोग किया गया है। अगर एमोलेड स्क्रीन होता तो कहीं ना कहीं डिवाइस में फिंगरप्रिंट स्कैनर इन डिस्प्ले होता, लेकिन यहाँ पे आईपीएस एलसीडी का उपयोग किया गया है, जिसकी वजह से यहाँ पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर का उपयोग किया गया है। यहाँ पे देख सकते हो पावर बटन के साथ में जो फिंगरप्रिंट स्कैनर यहाँ पे सेट हो रहा है, यहाँ पे मैं सेट कर रहा हूँ और आखिर में देखेंगे कि ये किस तरीके से परफॉर्म करता है, फास्ट है या स्लो है। और यहाँ पे मैंने सेट कर दिया है और यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही फास्ट है, काफ़ी सुपर तरीके से डिवाइस को यहाँ पे अनलॉक कर रहा है, काफ़ी स्मूथ तरीके से डिवाइस अनलॉक हो रहा है जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है साइड माउंटेड। इसके अलावा डिवाइस में हमें देखने को मिल जाता है camera triple rear camera setup. जी हाँ, जो प्राइमरी कैमरा दिया गया है डिवाइस में वो 50 मेगापिक्सल का है। जी हाँ दोस्तों, अपर्चर एफ वन पॉइंट एट के साथ में। इसके अलावा मैक्रो लेंस के लिए 2 मेगापिक्सल अपर्चर एफ टू पॉइंट फोर के साथ में एंड डेप्थ सेंसर के 2 मेगापिक्सल अपर्चर एफ टू पॉइंट फोर के साथ में दिया गया है। और इसी स्मार्टफोन में जो सेल्फी कैमरा दिया गया है 16 मेगापिक्सल अपर्चर एफ टू पॉइंट जीरो के साथ में दिया गया है। और चलिए फिलहाल इस स्मार्टफोन के साथ कुछ फोटोज क्लिक करते हैं और देखते हैं किस तरीके से ये परफॉर्म करता है। इसके अलावा डिवाइस में तरह तरह के यहाँ पे ऑप्शन हमें देखने को मिल जाता है फोटोग्राफी के मामले में। जी हाँ, तो इसमें एआई भरपूर मात्रा में दिया गया है, तो कहीं ना कहीं कैमरा Specifications में ये डिवाइस काफ़ी बढ़िया है। और यहाँ पे कुछ कैमरा सैंपल चलिए देख लेते हैं किस तरीके से ये फोटोज़ आउटपुट देता है। यहाँ पे देख सकते हो मैंने काफ़ी सारा फोटोज़ क्लिक किया है और मुझे काफ़ी बढ़िया डिटेल यहाँ पे नज़र आया। जी हाँ, जो आउटपुट है, रिजल्ट है कैमरा के मामले में वह काफ़ी अच्छा है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे रियर कैमरा के साथ मैंने काफ़ी सारा photos and front facing camera के साथ काफ़ी सारा फोटोज़ यहाँ पे क्लिक किया है और आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। और डेफिनेटली जो डिवाइस के प्राइस रेंज है उस हिसाब से डिवाइस में बहुत ही अच्छा कैमरा Specifications मिलता है और ये काफ़ी आउटस्टैंडिंग तरीके से काम करता है। जो आउटपुट है, रिजल्ट है, वो बहुत ही बढ़िया है। यानी मैं कहूँगा कि डेफिनेटली ये जो Vivo T1 5G smartphone है ये एक कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन है। इस प्राइस रेंज के हिसाब से एक बहुत ही अच्छा कैमरा स्मार्टफोन T1 5G रहेगा। और चलिए दोस्तों फिलहाल बात करते हैं Vivo T1 5G smartphone की प्राइस के बारे में। इसमें जो बेस वेरिएंट है वो आता है six G B RAM, four G B RAM and one twenty eight G B internal storage के साथ में, जिसका प्राइस है fifteen thousand nine hundred ninety rupees, यानी ऑलमोस्ट सिक्सटीन थाउजेंड का डिवाइस है। और जो six G B RAM and one twenty eight G B internal storage variant है उसका प्राइस है sixteen thousand nine hundred ninety.
रुपीस यानी ऑलमोस्ट सेवनटीन थाउजेंड का डिवाइस है। और मेरे पास जो वेरिएंट है eight G B RAM one twenty eight G B internal storage, इसका प्राइस इंडिया में रखा गया है nineteen thousand nine hundred ninety rupees यानी ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड का ये Vivo T one five G smartphone है। तो प्राइस रेंज के हिसाब से एक बहुत ही अच्छा डिवाइस, एक पैसा वसूल स्मार्टफोन है Vivo T one five G। अगर इस स्मार्टफोन को आप परचेज करते हो तो डेफिनेटली आपके लिए एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट रहेगा। Vivo T one five G Vivo की तरफ से एक ज़बरदस्त स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में लॉन्च किया गया है जो मुझे काफ़ी ज़्यादा लुभाया है। तो यही दोस्तों Vivo T one five G smartphone की अनबॉक्सिंग और इस स्मार्टफोन के बारे में उम्मीद है आप सबको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो के लिए लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।